Hello everyone, मैं हूँ अभिशेक खाणिया, I am a dancer and choreographer from love to dance studio तो आज हम तीन ताली गर्बा सिखने वाले हैं अगर आपने अभी तक कभी भी गर्बा नहीं किया है या कभी भी अपने पेरों को गर्बा के लिए उठाया नहीं है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये वीडियो देखके आप definitely तीन ताली गर्बा सिख जाओगे तीन ताली गर्बा जो है वो इजी गर्बा स्टाइल है और वही इजी स्टाइल को मैं और ज्यादा इजी तरीके से मैं आपको सिखा होगा So let's start to learn तीन ताली गर्बा को हमने थ्री पाट्स में डिवेड किया हुआ है पहले है लेग सेकेंड है अपर बोड़ी एंड थर्ड है हैंड्स क्लैप्स स्टाइब करते हैं लेग से पहले लेग जोइन रखना है थोड़े से ओपन पहले हम राइट लेग उठाएगे अपना और आगे लेके जाएगे एन्ड लेफ्ट उपर आएगा Let's start one उस टाइम पर पिछे वाले लेग को लेफ्ट लेग को उपर करना है वन मोर टाइम then, पहले वाले leg, right leg को करना है, उपर, okay, one more time, right leg, one and two, okay, one more time, मैं अपने right leg को आगे लेके जाओगा, वापस से, one, तब left leg उपर, अभी two, ये उपर आया, अभी उनको मैं पीछे लेके जाओगा, right leg को ही पीछे लेके जाओगा, और left को उठाओगा, जैसे ही मेरा right leg पीछे surface पे touch होगा, वैसे ही मेरा left leg उपर आएगा, और जब वो नीचे जाएगा, उनको हम four नहीं, उनको हम end count करेगे, okay, so let's start from the beginning, जैसे ही leg surface पे जाता है, एक leg surface पे रहता है, दूसरा leg उपर रहता है, जैसे ही दूसरा leg surface पे होता है, पहला leg नीचे touch होता है, one, two, three, end, इसको हम end count करेगे, okay, one, two, three, end, one, two, three, end, practice करते रहिए, first thing, second thing यह है, कि आपको अगर यह इतना नहीं जम रहा है, तो आप वीडियो का अभी क्या भी pose कीजिए, और practice कीजिए, जब तब तक practice करते रहिए, जब तक आपको confidence नहीं आ जाता है, first thing, second thing, यह वीडियो mirror नहीं किया हुआ है, तो मैं अपना right leg उठाता हूँ, तो आपको भी अपना right leg उठाना है, और मैं अपना left leg उठाता हूँ, तो आपको भी अपना left leg उठाना है, okay, got it, now, move on for second part, upper body, जब मैं अपना right leg आगे करूगा, और पीछे करूगा, उस time पे मेरी body left side and मेरी body right side turn होगी, okay, पूरी body को हम turn करेगे, okay, so let's start, आगे and पीछे, मेरी left side body turn हो रही है, मेरी right side body turn हो रही है, left side and right side, okay, इनका भी same part जाएगा, तब तक करते रहना है, जब तक आपको confidence नहीं आ जाता, okay, बार-बार repetition करते रहना, ऐसा आपको लगे कि थोड़ी speed बढ़ रही है, मैं थोड़ा fast सिखा रहा हूँ, तो वीडियो को pose करके, आप practice किजिए and फिर resume कर लिजिए, तो अभी हम move on करते है, third part वो है claps, तो पहले मैं आपको एक चीज़ बता दू, कि claps में बहुत सारे variation है, बहुत सारे variation है, जैसे का आप आगे से पीछे, उपर से नीचे, नीचे से उपर, बहुत सारी styles कर सकते हो, पर अभी सिखने के लिए हम कोई एक particular style हम लेगे, और उस पे हम practice करेगे, so let's start from clap, one, two, three, okay, पहले अपने कमर और नीचे बीच में clap करनी है, second अपके face के सामने clap करनी है, okay, second and third head के उपर और पीछे की side, थोड़ी पीछे की side clap जाएगी इस तरह से, okay, one, two, three, and one, two, three, and one, two, three, okay, so आपको clap की practice अलग से करनी है, ताकि आपको confidence आए, so उनको अलग से भी आप कर सकते हो, and फिर दीरे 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 हम leg, upper body and claps तीनों को साथ में करेगे, okay, so अभी हम तीनों चीज़े साथ में करेगे, legs, upper body, second part and third part अपनी claps, okay, let's start एकदम अराम से करेगे, five, six, seven, go, one, two, three, and one, two, three, and one, two, three, and one, two, three, and one, two, three, so congratulations, अगर यहां तक आप मेरे साथ जुड़े हुए हो, और यह मेरे साथ कर रहे हो, तो आपको तीन तली गर्बा आ गया है, और अभी तक आपको गर्बा नहीं आया है, तो आप प्रेक्टिस कीजिए, आपको definitely आ जाएगा, अभी आता है, मैंड टास्क, अभी हम करने वाले सर्कल में गर्बा करने वाले, क्योंकि आपको पता है, कि सर्कल में ही गर्बा किया जाता है, अभी तक हमने प्रेक्टिस की दी, स्ट्रेट खड़े रहेगे, अभी एक सर्कल इमेजिन करेगे, कि सारे लोग सर्कल में गर्बा कर रहे है, और हम भी उनके साथ गर्ब कर रहे है, तो एक पोजिशन में हम आ जाएगे, अपना लेफ्ट लेग अंदर की सेड रहेगा, और मेरा बोड़ी आगे की सेड मूँ अभेगा, और ये जो वाइट leg में अंदर की ओर लेके आऊगा and फिर थोड़े legs को आगे में लेके जाऊगा ताकि मैं आगे बढ़ता रहूँ और इसकी भी हमें slowly practice करती रहनी है जैसे जैसे आप practice करते जाऊगे वैसे वैसे confidence बढ़ेगा ओके तो अभी पूरी body के साथ leg upper body claps के साथ circle में आगे बढ़ेगे okay so let's start five six seven go one two three and one two three and one two three and one two three got it yes and most important thing music के साथ का वीडियो मैंने आपके साथ यहाँ पे share कर रहा हूँ और garba की link में नीचे description में भी आपके साथ share कर रहा हूँ तो आप practice कर सकते हो okay so as you know myself अभी शेक्षान याँ dancer and choreographer from love to dance studio यहाँ तक अमारे साथ चूड़े रहने के लिए तह देल से शुक्रिया keep smiling